नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Duniyan पे। मैं पूनम आपके साथ। बिग बॉस सत्रह अब खत्म हो चुका है। शो के खत्म होने के बाद से ही शो के टॉप फाइव कंटेस्टेंट खूब चर्चा में हैं। बिग बॉस की एक्स कंटेस्टेंट मन्नारा चोपड़ा ने एक इंटरव्यू के दौरान मुनव्वर फारूकी के बारे में बात की। दरअसल शो में मन्नारा और मुनव्वर के बीच गहरी दोस्ती थी। हाँ, ये बात और है कि उसमें भी उतार चढ़ाव आते रहते थे। एक पुराने एपिसोड में मन्नारा ने मुनव्वर को किस किया था। मुनव्वर ने अंकिता से ये बात बताई। उन्होंने कहा कि मन्नारा ने उन्हें किस किया था, जिसके बाद वो अनकंफर्टेबल हो गए थे। अब बिग बॉस के घर से बाहर निकलने के बाद मन्नारा को ये बात पता चली है। उन्होंने इस पर रिएक्शन देते हुए कहा है कि अगर उसने ऐसा कहा है, उसे पब्लिक के सामने मुझसे माफ़ी मांगनी चाहिए। मन्नारा ने बाकी के इंटरव्यू में मुनव्वर को अपना सच्चा दोस्त और फैमिली मेंबर जैसा बताया। उनसे जब पूछा गया कि क्या उनके अंदर मुनव्वर के लिए कोई फीलिंग्स है, इस पर मन्नारा ने जवाब दिया कि वो मुनव्वर को अच्छा दोस्त मानती है, इससे ज़्यादा और कोई फीलिंग्स नहीं है। उन्होंने कहा, मुनव्वर की लाइफ में कितना कुछ चल रहा है, ये सोचकर ही मैं परेशान हो जाती हूँ। मुनव्वर ने अंकिता को इस बारे में फिनाले के कुछ दिन पहले बताया था। मुनव्वर ने कहा कि उसने दिवाली की रात को मुझे किस किया था। वो बार-बार मुझसे पूछ रही थी कि डांस कैसा लगा, डांस में मज़ा आया। मैं उन्हें जवाब दे रहा था। उन्होंने आगे कहा, मैं हमेशा एक लाइन मेंटेन करके रहता हूँ, ये बात मैं उससे नहीं कहना चाहता, उसे बहुत अजीब लगेगा। बता दें, मन्नारा चोपड़ा बिग बॉस के फाइनल तक पहुंची। वो टॉप थ्री में पहुंचने के बाद फिनाले के दिन ही बाहर हो गई। इस शो से उन्हें काफ़ी फेम मिला। शो देखने के बाद दर्शकों का मानना था कि मन्नारा मुनव्वर को पसंद करती है, लेकिन बाहर आने के बाद मन्नारा ने इस बात से इनकार कर दिया। इसी के साथ बने रहे Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।